नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश और आप देख रहे हैं Dream Studytutorials. तो दोस्तों, ये वीडियो खास मुझे बनाते हुए बहुत खुशी मिल रही है, क्योंकि ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ ये मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपने किया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो वीडियो में सबसे पहले मैं आपको दो question बताने वाला हूँ। इन दो question के बाद मैं बताऊंगा कि वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ और किसके लिए बना रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले question क्या है वो देखिए, और इतना आसान है कि आपको बहुत मजा आएगा। हाँ, और आप बोलोगे सर ये क्यों बनाए, बट बनाना जरूरी था, वो रीजन मैं आपको बताता हूँ आगे। तो चलिए वीडियो में देखते हैं। हमें एक question मिला है जो एग्जाम्पल नंबर थ्री के नाम से, और वो है two m upon n plus n upon m the whole cube. ये हमें सॉल्व करना है, होल क्यूब के ऊपर question है। ध्यान से देखो, यहाँ पे ये होल क्यूब के ऊपर question है। मतलब अगर सपोज करो हमारे पास a प्लस बी का होल क्यूब अगर होता है तो हम वहां पे फॉर्मूला यूज करते हैं a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. मैंने ऐसा लिख दिया, मैंने इसे दूर दूर लिखा है, ये फॉर्मूला है और हमें ये यूज करना है। अब जरा ध्यान से देखो, हमारे पास a की जगह कौन सा चीज दिख रहा है, टू एम अपॉन एन, और b की जगह कौन सा चीज दिख रहा है, एन अपॉन टू एम। यानी we have a is equal to two m upon में n and b is equal to n upon two m। ये चीजें हैं। अब हमें करना क्या है, कुछ नहीं करना है, ये फॉर्मूले के पैटर्न में अगर इस ये फॉर्मूले में हम इस तरह लिख सकते हैं, देन इसको भी हम इसी तरह लिख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, देखो ध्यान से, हमें कुछ नहीं करना है, बस इसके हिसाब से इसे लिखते जाओ। ए क्यूब, सो ए की जगह टू एम अपॉन एन है, टू एम अपॉन एन, सो ये टू एम अपॉन एन, इसे क्या कर दो, होल क्यूब कर दो, कर दिया भाई। प्लस थ्री है तो थ्री को ऐसे ही कर दो, ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर मतलब उसके मल्टीप्लाई में है, तो यहां देखो ए स्क्वायर, तो ए क्या है, ए है टू एम अपॉन एन और इसका होल स्क्वायर इनटू बी की जगह क्या है, बी की जगह एन अपॉन टू एम है, ठीक है, प्लस अब यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे फिर से थ्री है, थ्री और फिर से मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई, ठीक है। सो ये ब्रैकेट नहीं बनाते हम, ये ब्रैकेट ही बनाते हैं। ए, ए क्या है भाई, ए है टू एम अपॉन एन, ठीक है। एक काम करो, इसे ऐसे ही मल्टीप्लाई ही रखते हैं, into b square, b square में क्या है, एन अपॉन टू एम का whole square, okay, plus b cube, plus b cube, so n upon two m का होल क्यूब, ओके। तो हमने क्या किया, हमने इस question को जो है फॉर्मूले के हिसाब से एक्सपेंड कर दिया, इसीलिए इस, इसका लेसन क्या होगा, एक्सपेंशन ऑफ फॉर्मूले, लेसन का नाम क्यों, फॉर्मूले के ऊपर हम एक्सपेंड कर रहे हैं। अब देखो ध्यान से यहाँ पे क्या होगा, टू का क्यूब क्या होता है, टू टू ज़ा फोर, टू जा थ्री टाइम, मतलब, अ, फोर टू जा एट, सो यहाँ पे क्या हो जाएगा एट, एम क्यूब है तो वो एम क्यूब हो जाएगा और अपॉन में एन क्यूब है सो वो एन क्यूब हो जाएगा, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे ध्यान से देखो, <clears throat> यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है, क्या इंपॉर्टेंट चीज है देखो, ये थ्री है इंटू, यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो है ये जो है हमारा टू का स्क्वायर कितना होता है, टू का स्क्वायर जो होता है वो फोर होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर, एम का स्क्वायर एम अपॉन में एन का स्क्वायर क्या होगा, एन स्क्वायर इंटू ऊपर देखो क्या है एन है अपॉन टू एम, सो यहाँ पे टू एम, ओके प्लस यहाँ पे देखो इसे भी सही तरीके से लिख देते हैं, थ्री टू जा, यहाँ पे जरा ध्यान से देखो, थ्री टू जा six M upon N into N square, N square तो एन स्क्वायर होगा और टू का स्क्वायर जो हो जाएगा फोर हो जाएगा, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा और एम का स्क्वायर हो जाएगा एम स्क्वायर प्लस ये एन क्यूब है, so N cube upon two का क्यूब जो होगा एट होगा और ये एम क्यूब, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहाँ पे क्या हो जाएगा, eight M cube, eight M cube upon N cube plus यहाँ देखो ध्यान से कटेगा क्या, ये एन स्क्वायर मतलब एन इंटू एन, तो इसका पावर जो है इससे कट जाएगा, ये एम स्क्वायर का पावर इस एम से कट जाएगा और ये टू, इस टू का, ये टू का ये कटेगा टू टाइम, तो टू टू जा फोर, तो ये देखो थ्री टू जा क्या बचा, थ्री टू जा सिक्स बचा, एम इसका स्क्वायर कटा है तो सिक्स एम बचा है, ठीक है, और अपॉन में जो है सिर्फ एन बचा है तो ये एन हो गया, ठीक है। फिर प्लस यहाँ पे देखो यहाँ भी कुछ कटेगा, क्या कटेगा देखो, इस एम से ये स्क्वायर कटेगा क्योंकि वो एम इंटू एम होता है, दो बार होता है, इस स्क्वायर और ये एन जो है ये कट जाएगा। फिर देखो यहाँ पे टू के टेबल से ये फोर कटेगा टू टाइम में, ये टू के टेबल से कटेगा थ्री टाइम में, तो यहाँ पे क्या हो गया थ्री इंटू एन, तो ये हो जाएगा three N upon two into M, so two M, उसके बाद में प्लस यहाँ पे हो गया आपका N cube upon eight M cube, ठीक है। तो ये है हमारा जो है फाइनल सॉल्यूशन इस question का। इस तरह जो हम इस question को सॉल्व करते हैं। अब एक और question है जो मैं आपको बताना चाहूंगा, तो चलिए चलते हैं। तो अब करते हैं नेक्स्ट question. तो देखो नेक्स्ट question बहुत मजेदार है, 41 का क्यूब, तो 41 के क्यूब को मैंने क्या लिखा, देखो 40 प्लस 1 ए प्लस बी के फॉर्म में लिखा क्यूब। अब देखो ए क्यूब बोला है तो ए क्यूब, ए की जगह कौन है 40, तो यहाँ पे क्या लिख दो 40 का क्यूब प्लस यहाँ 3 है इंटू ए स्क्वायर, ए की जगह क्या है, ए की जगह है 40, 40 का जो है स्क्वायर कर दो इंटू बी की जगह क्या है 1, 1 कर दिया, प्लस 3 ए कर दो, ए की जगह जो है 40 into B square, B square मतलब क्या 1 का स्क्वायर और plus B cube, B cube मतलब क्या, बी क्यूब मतलब 1 का क्यूब। ओके, बस देखो बहुत आसान है, ठीक है। हाँ, अब देखो क्या हो जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। यहाँ पे देखो बहुत आसानी तरीके से हमारा सॉल्व होगा। क्या फोर का क्यूब क्या होता है, सिक्सटी फोर होता है भाई, और ये थ्री बार जो है थ्री स्क्वायर है तो थ्री बार जीरो हो जाएगा, थ्री बार मल्टीप्लाई करेंगे जीरो का, प्लस ये थ्री इंटू फोर का स्क्वायर जो होता है वो होता है सिक्सटीन, और डबल जीरो मतलब दो बार, दो बार, ठीक है, इंटू वन जा मतलब वन जा ही हो जाएगा। और प्लस ये देखो थ्री फोर जा जो होगा ट्वेल्व, थ्री फोर जा जो होगा ट्वेल्व होगा, ये जीरो, और इंटू इंटू जो है वन का स्क्वायर वन ही होता है, ठीक है भाई, और प्लस वन का क्यूब भी वन ही होगा, one into one into one, one one जा वन वन जा वन, ओके। यहाँ पे क्या हो जाएगा six thousand, sixty four thousand plus sixteen three जा फोर्टी एट और प्लस वन ट्वेंटी वन जा वन ट्वेंटी प्लस वन, ठीक है, ये है। तो अब देखो इसे ऐड करते हैं, ऐड कैसे होगा, यहाँ पे हम जो है इसे साइड में ऐड कर लेते हैं, क्या six four triple zero and four four eight double zero and one twenty and then one, okay. तो यहाँ पे देखो ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये नाइन हो गया, और ये फोर फोर जो हो गया एट हो गया, और ये जो हो गया ये सिक्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा six eight nine two one, okay. तो इस तरीके से जो है सॉल्व था, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये दो question मैंने आपको बताया, लेकिन ये क्यों बताया, इसका कारण ये है कि हमें हमारे एक पेरेंट्स ने कॉल किया जिन्होंने मुझे बताया कि सर हमें जो है एट्थ क्लास का ये question नहीं आ रहा। ये जो है एट्थ क्लास के जो है एक लेसन का है, जो एक्सपेंशन फॉर्मूले नाम का लेसन है, उसमें का जो है सॉल्व एग्जाम्पल है, मीन्स जो है एक्सरसाइज के पहले जो सॉल्व होते हैं। तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने कहा कि हमें ये question नहीं आ रहा, क्या आप मेरी मदद करेंगे। मैं बना तो नहीं पा रहा था, टाइम नहीं मिल रहा था मुझे, लेकिन मैंने आज ज़रूरी समझा कि मैं बनाऊं और उनकी हेल्प करूं, क्योंकि ऐसे पेरेंट्स बहुत अच्छे होते हैं जो अपने बच्चों की केयर करते हैं, वो भी इस अवस्था में लॉकडाउन में अपने बच्चों को जो है वो घर पे केयर कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है ऐसे पेरेंट्स के लिए, ऐसे बच्चों के लिए वीडियोस बनाना। और अगर आपको भी ऐसा कुछ होता है कि अगर आपको भी मेरी वीडियोस आप देखते हो और आप मेरे व्यूअर्स हो और आपको लगता है कि आपको मेरी ज़रूरत है, तो मैं आपकी मदद ज़रूर करूंगा अगर पॉसिबल हुआ तो। तो वीडियो के देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि।